हेलो एवरीवन, मैं doctor Anuj Kumar, assistant professor in mathematics department. Students, आज के इस लेक्चर में हम काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, inverse Laplace transform by using partial fraction. जब हम लॉन्ग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आगे, ठीक है, जिसमें हम डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करना सीखेंगे जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, वहाँ पर इस टॉपिक का बहुत ज़्यादा यूज होता है, है ना। Partial Fraction से Inverse Laplace Transform फाइंड करना। लेकिन Partial Fraction के ना बहुत सारे मेथड होते हैं, अगर उनको हम मेथड वाइज करें तो काफ़ी लेंथी लेंथी क्वेश्चंस हमारे हो जाते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको सभी मेथड्स की शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा, जिससे आप Partial Fraction अगर प्रैक्टिस किए जाए तो बहुत ईजिली और जल्दी टाइम सेविंग से भी आप Partial Fraction कर सकते हैं। तो टोटल इसमें पांच टाइप के हमारे आज केस डिस्कस होने वाले हैं Partial Fraction के। वीडियो थोड़ी लेंथी होगी लेकिन एक ही वीडियो में सब कवर करूंगा। फॉर Partial Fraction पहले आपको पता होना चाहिए Partial Fraction की कंडीशन क्या है। यहाँ पर आपको एक एफ ऑफ पी फंक्शन मिलेगा, डिवाइड में एक जी ऑफ पी फंक्शन मिलेगा। Partial Fraction कब होते हैं? Partial Fraction की कंडीशन है कि जो ऊपर वाला फंक्शन है एफ ऑफ पी, उसकी डिग्री हमेशा लेस देन होनी चाहिए डिग्री ऑफ जी पी से। ये कंडीशन होती है। मतलब जैसे कि p upon p square plus one, ऊपर की डिग्री वन है, नीचे की डिग्री क्या है, टू है, तो उसके हम Partial Fraction कर सकते हैं। ऊपर वाले फंक्शन की डिग्री कम होनी चाहिए नीचे वाले फंक्शन की डिग्री से। लेकिन कभी ऐसा भी हो सकता है कि ऊपर वाला जो फंक्शन है उसकी डिग्री बड़ी हो जाए या बराबर हो जाए नीचे वाले फंक्शन से, जीपी से। तो इस केस में क्या होता है, Partial Fraction कर सकते हैं, लेकिन हमें पहले क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है। देन फर्स्ट डिवाइड, पहले हम डिवाइड करते हैं एफ पी से, एफ पी को जीपी से, देन Partial Fraction, तब हम Partial Fraction करते हैं। तो ये रूल होता है हमारा Partial Fraction का। इसमें टोटल पांच टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। टाइप वन लेता हूं सबसे पहले। टाइप वन जिसमें हमारे सिंपली लीनियर फैक्टर डिवाइड में होते हैं, है ना। तो उसके लिए हम Partial Fraction कैसे करते हैं और कैसे उसका Inverse Laplace Transform फाइंड कर सकते हैं। ध्यान रखना, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर ये है। डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते हुए सबसे ज़्यादा यूज होता है इन्हीं का। तो आप जानते हैं कि one upon p plus one into p minus two function आपको दिया है, जिसका हमें Inverse Laplace Transform निकालना है। अब हम इसको Partial Fraction में कन्वर्ट करना है। Partial Fraction में कन्वर्ट करने के लिए हम शॉर्टकट ट्रिक यूज करेंगे।
ट्रिक आपको ये कहती है कि जो हमारा फर्स्ट फैक्टर है उसको उठा लो, उसकी वैल्यू क्या है आपकी p plus one, ये हमारा फर्स्ट फैक्टर है। P plus one को अगर मैं जीरो रखूँ तो p की वैल्यू आएगी माइनस वन। तो हमें क्या करना है, इस p plus one जो हमने फैक्टर उठाया उसको छोड़कर, जो हमने उठाया उसको मैंने येलो कलर से हाईलाइट कर दिया है, उसको छोड़कर वहाँ पर क्या बचा, वन ऊपर से मिला और p minus two नीचे से मिला। तो p की वैल्यू माइनस वन इस सारे में डाल देनी है, है ना। तो p की वैल्यू अगर माइनस वन डालेंगे तो ऊपर से वन मिलेगा और नीचे से मिलेगा माइनस वन माइनस टू। तो सॉल्व करके माइनस वन अपॉन थ्री आएगा और सॉल्व करके जो माइनस वन अपॉन थ्री आया है ये हमारी ए की वैल्यू आ गई। फिर सेम तरीके से हम इसमें दूसरा फैक्टर उठाएंगे। दूसरा फैक्टर हमारा यहाँ पर है p minus two. दूसरा फैक्टर कौन सा है हमारा, p minus two. तो यदि इस फैक्टर को उठाते हैं तो p की वैल्यू कितनी आएगी, p minus two को जीरो रखने पर वो p equal to to आएगा, है ना। तो हमें p को टू रखना है और कहाँ पर रखना है, इस p minus two factor को छोड़ के जो बचा है ऊपर नीचे वहाँ पर p को टू डाल देना है। तो ऊपर से वन मिला और नीचे से टू प्लस वन यानी कि ये भी आपको वन अपॉन थ्री मिलेगा, लेकिन विद पॉजिटिव साइन। तो बीच में प्लस का साइन लगेगा और यहाँ पर वन अपॉन थ्री हो जाएगा। और ये हमारे partial fraction by the shortcut method हो गए। साइड में लिख सकते हैं बाय Partial Fraction, ये हमारे Partial Fraction हो जाएंगे बाय शॉर्टकट मेथड। अब हमें निकालना है यहाँ पर लाप्लास इनवर्स, तो बोथ साइड हम लाप्लास इनवर्स ले लेंगे। Therefore Laplace inverse of one upon p plus one p minus two will be equal to minus one upon three constant होगा, Laplace inverse of one upon p plus one लिख लेगा, है ना, plus one upon three constant होगा, Laplace inverse of one upon p minus two निकलेगा। अब ये जो माइनस के वन अपॉन थ्री है ये बाहर रहेगा और इनमें हम लगाएंगे फॉर्मूला। आपके पास फॉर्मूला होता है Laplace inverse of one upon p minus a का, और वो होता है ई की पावर ए टी। तो इस फॉर्मूले को हम दोनों पर लगा, दोनों जगह पर लगा सकते हैं। तो यहाँ से आपको वैल्यू मिलेगी ई की पावर माइनस टी और प्लस वन अपॉन थ्री, यहाँ से वैल्यू मिलेगी ई की पावर टू टी, और यही हमारा इस फंक्शन का Partial Fraction से करने के बाद Laplace Inverse Transform होगा। तो ये होते हैं टाइप वन के example, जिसमें डिवाइड में हमारे सिंपल लीनियर फैक्टर मिले। लीनियर मतलब पी की पावर वन वाले फैक्टर मिलेंगे आपको, है ना। तो ये हमारे होते हैं टाइप वन के क्वेश्चन। टाइप वन में कभी-कभी इस तरह का केस भी बन जाता है, जो example टू में लेता हूँ। इस केस में आप देख सकते हैं कि हर टर्म में ऊपर देखो नीचे देखो तो आपको पी स्क्वायर दिखाई दे रहा है, है ना, यानी कि पी की कहीं पर भी वन पावर नहीं है, जहां पर पी है वहां पर वो स्क्वायर के साथ है। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर, इसमें इसको भी फर्स्ट मेथड से ही कर सकते हैं, लेकिन पी स्क्वायर को एम मान लेता हूँ। चलिए मैं पी स्क्वायर को अगर मैंने एम माना तो आपको क्या मिलेगा, we have सॉल्यूशन में p को मैंने m माना और शॉर्टकट मेथड से इसको करेंगे तो ये हो जाएगा m upon m plus a square और m plus b square. A square b square constant है तो इसमें भी फर्स्ट मेथड लगाएंगे। फर्स्ट मेथड कहता है आपको कि पहला फैक्टर उठा लो। पहले फैक्टर की कितनी वैल्यू है हमारी, पहले फैक्टर की वैल्यू है m plus ए स्क्वायर। यदि m plus ए स्क्वायर को जीरो रखा जाए तो m की वैल्यू हमारी आएगी माइनस के ए स्क्वायर। तो अब हम क्या करेंगे, जो फैक्टर हमने उठाया है उसको छोड़ देंगे, ये हमें छोड़ना है, और इससे अलग जो भी बचा, इससे अलग कौन कौन बचा, ऊपर से m मिला और नीचे से m plus बी स्क्वायर मिला। ऊपर नीचे जहाँ जहाँ पर m है वहाँ पर हम माइनस ए स्क्वायर रख देंगे, तो ऊपर से मिला माइनस के ए स्क्वायर और नीचे से मिला माइनस के a square minus sorry plus b square, ये हमें मिलेगा। और जिसमें अगर आप माइनस साइन एडजस्ट करके लिखते हो, माइनस नीचे से कॉमन ले लो, तो ये हमें मिलेगा a square upon a square minus b square. तो ये हमारी वैल्यू हो जाएगी ए की by the partial fraction. Same तरीके से हम इसका दूसरा फ्रैक्शन लेंगे, दूसरा फैक्टर लेंगे, और दूसरा फैक्टर जो है हमारा वो है यहाँ पर m plus बी स्क्वायर, जिससे m की वैल्यू आएगी बी स्क्वायर। दूसरा फैक्टर मैंने उठाया, दूसरा फैक्टर है m plus b square, m की वैल्यू कितनी आएगी इसको सॉल्व करके माइनस के बी स्क्वायर। तो अब हमें क्या करना है, जो इस फैक्टर को तो छोड़ देंगे जो हमने उठाया है, जो येलो कलर से हाईलाइट है, उससे अलग जो भी हमारा है उसमें हम m की जगह पर माइनस बी स्क्वायर रखेंगे, ऊपर भी और नीचे भी, तो ये मिलेगा। इसको भी अगर सिंप्लीफाई आप कर देते हैं, इसको भी अगर आप सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा, माइनस बाहर ले लेता हूँ, है ना, माइनस को मैं बाहर ले लेता हूँ इस तरीके से, और ये हमारी वैल्यू आएगी b square upon a square minus b square. तो ये हमारी बी की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, by using first type method, जिसमें लीनियर फैक्टर ही बनेंगे। अगर इस तरह p की पावर टू भी आती है हर जगह पर, तो आप उसमें p square को m रख सकते हैं, है ना, और उसको भी आप सिंपली वही फर्स्ट टाइप में ले जा करके Partial Fraction कर सकते हो। अब m की वैल्यू रख दो, m की वैल्यू क्या है हमारी, p square upon p square plus a square, और ये हो जाएगा p square plus b square, जिसमें ये हमारा कांस्टेंट होगा, a square upon a square minus b square constant, और यहाँ से मिलेगा one upon p square plus a square, और minus b square upon a square minus b square constant होगा, और यहाँ से मिलेगा one upon p square plus b square. तो हमने इसमें भी टाइप वन लगाया और इजीली Partial Fraction कर दी, और साइड में आप लिख सकते हैं बाई Partial Fraction.
ठीक है, बाई Partial Fraction. और Partial Fraction को मैं इस पूरे लेक्चर में सबकी ट्रिक में बताने वाला हूँ। तो ये हमारी फर्स्ट ट्रिक से हमने Partial Fraction किया। बोथ साइड लाप्लास इनवर्स ले लेंगे तो लाप्लास इनवर्स हमें फाइंड करना है P square upon P square plus A square और P square plus B square का। और इसका लाप्लास इनवर्स अगर निकालेंगे तो ये A square upon A square minus B square constant होगा और लाप्लास इनवर्स हमारा निकलेगा one upon P square plus A square का minus B square upon A square minus B square constant होगा और लाप्लास इनवर्स हमारा निकलेगा one upon P square plus B square का। ठीक है, तो A square upon A square minus B square constant है और यहाँ पर लग जाएगा हमारा लाप्लास इनवर्स का फॉर्मूला और यहाँ पर फॉर्मूला होगा आपका sine A T upon A और यहाँ पर भी हमारा फॉर्मूला लगेगा, ये हो जाएगा sine B T upon P. ठीक है, इसको अगर थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर ले और तो one upon A square minus B square बाहर आ जाएगा और अंदर ए से ए कट के ए साइन ए टी बचेगा और minus B sine B T बचेगा। और इनवर्स में हमने कौन से फॉर्मूले यूज़ किया, आपको फॉर्मूले पता है, आपने एक ही फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ किया है, Laplace inverse of A upon P square plus A square, ये फॉर्मूला होता है साइन ए टी का। ठीक है, और अगर इस ए को हम यहाँ ना लिखना चाहें, इसको हम वन कर दे तो ए यहाँ पर डिवाइड में चला जाता है, तो इसको मैंने डिवाइड की फॉर्म में ही यहाँ पर यूज़ किया है दोनों टर्म पे। तो ये दो क्वेश्चन मैंने कराए जिसमें हमारा टाइप वन लगता है और जिसमें हमारा डिवाइड में लीनियर फैक्टर बनते हैं, मतलब एक एक पावर के फैक्टर बनते हैं। या फिर अगर इस क्वेश्चन की बात करें सेकंड वाले की, इसमें हर टर्म में पी स्क्वायर था तो हमने उसको भी लीनियर में कन्वर्ट किया और पी स्क्वायर की जगह पे एम करके उसमें भी हमने टाइप वन लगाया। तो इस तरह के अगर क्वेश्चन आते हैं तो आप उसमें फर्स्ट टाइप लगा सकते हैं। अब हम चलते हैं सेकंड टाइप पर। सेकंड टाइप में क्या होता है कि एक तो हमारा लीनियर फैक्टर हो, जैसे कि यहाँ पर p plus two है, ये हमारा लीनियर फैक्टर है यानी कि एक पावर का फैक्टर है। लेकिन जो दूसरा फैक्टर है डिवाइड में p minus one का होल स्क्वायर, वो दो पावर का फैक्टर है, है ना। तो इस केस में हमारा टाइप टू लगता है और टाइप टू को भी मैं ट्रिक से बताने वाला हूँ। तो ये हमारा होता है वी हैव, जो हमें गिवन है उसको लिख लेते हैं four P plus five divide by P plus two, पहले एक लीनियर फैक्टर को लिख लेता हूँ और फिर पी माइनस वन का होल स्क्वायर। अगर अकॉर्डिंग टू रूल जाया जाए तो इसको हम Partial Fraction करने के लिए मेथड यूज़ करते हैं कि ए अपॉन जो पहले वाला लीनियर फैक्टर है पी प्लस टू, फिर प्लस जो हमारा p minus one है उसकी पावर टू है, तो पहले b के अपॉन में p minus one एक पावर में लिखा जाएगा और फिर c के अपॉन में p minus one दो पावर में लिखा जाएगा। तो इस तरीके से हम Partial Fraction करते हैं अगर डिटेल में इसको करें तो।
उसी फॉर्म में मैंने इसको लिखा है और इसको मैं डाल देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। तो यदि यहाँ पर तीन पावर बनती तो एक पावर में बी के अपॉन में, दो पावर में सी के अपॉन में और डी के अपॉन में तीन पावर में इसको लिखते हैं। अगर तीन पावर होती तो, तो जितनी पावर होती है उसी के अकॉर्डिंग इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में डिवाइड में लिखना होता है। तो ये टाइप टू में जाएगा। अब यहाँ पर हमें ए बी सी की वैल्यू फाइंड करनी है। अगर आप डिटेल में करते हैं तो ए बी सी में इक्वेशंस बनती हैं, उनको सॉल्व करके काफ़ी थोड़ा सा लेंथी हो जाता है, लेकिन इसको हम ट्रिक से करेंगे, है ना। ट्रिक कैसे लगेगी यहाँ पर कि जो फैक्टर हमारे यहाँ पर है, एक पी प्लस टू है जो कि ए के अपॉन में गया है और दूसरा पी माइनस वन का होल स्क्वायर है जो कि सी के अपॉन में गया है। तो जो पूरे पूरे फैक्टर ए और सी के नीचे लिखे हुए हैं उसमें हम टाइप वन ही लगाएंगे। तो टाइप वन लगाते हैं। टाइप वन हमें ये कहता है कि फोर पी प्लस फाइव को ऊपर ही रखेंगे और नीचे हो जाएगा आपका पी प्लस टू और पी माइनस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, हमारा पी प्लस टू ए के नीचे है और सी के नीचे है पी माइनस वन का स्क्वायर, यानी कि पूरे पूरे ये फैक्टर हमारे डिवाइड में है ए और सी के। तो इसमें टाइप वन लगेगा। टाइप वन हमें क्या कहता है कि पहला फैक्टर उठा लो। पहला फैक्टर कौन सा है हमारा, पी प्लस टू। इस फैक्टर को उठाया तो पी की वैल्यू सॉल्व करके आएगी माइनस टू। जो फैक्टर हमने उठाया वो पी प्लस टू है, जो मैंने येलो कलर से हाईलाइट किया है ना। इससे अलग जो भी बचा है, इससे अलग कौन बचा है वहाँ पर, ये जो मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ ये सब बचा है। इस फैक्टर को छोड़कर जो हमने उठाया है, जो भी बचा है उसमें p की जगह पर माइनस टू रख दो। ऊपर से मिलेगा four into minus two plus five और नीचे से मिलेगा माइनस टू माइनस वन का होल स्क्वायर, यानी कि ये मिलेगा माइनस एट प्लस फाइव यानी कि माइनस थ्री और नीचे मिलेगा नाइन, जिसको सॉल्व करके मिलेगी आपको वैल्यू ए की, जो कि माइनस वन अपॉन थ्री आएगी। तो ये मैंने निकाला टाइप वन मेथड यूज़ करके, जैसे कि हमने पिछले वाले मेथड में किया था, सेम उसी तरीके से हमने ए के अपॉन में जो पूरा पूरा फैक्टर था उसके लिए हमने वैल्यू निकाली। फिर जो पूरा पूरा फैक्टर है हमारा लेफ्ट साइड का, वो सी के अपॉन में है, वो कौन है, पी माइनस वन का होल स्क्वायर। ये भी पूरा पूरा फैक्टर है, आप देख सकते हैं पूरा फैक्टर ये सी के अपॉन में है, तो सी की वैल्यू भी हमारी टाइप वन से निकल जाएगी। इसको भी जीरो के बराबर रखेंगे तो हमें पी की वैल्यू वन मिलेगी। अब इस फैक्टर को छोड़ दो और इससे अलग जो भी हमारा बच्चा है, जिसको मैं ग्रीन कलर से बता रहा हूँ, ये बच्चा है, इस सब में आप p को वन रख दो। ऊपर से मिलेगा फोर प्लस फाइव, नीचे से मिलेगा वन प्लस टू, यानी कि नाइन अपॉन थ्री, और नाइन अपॉन थ्री का मतलब क्या होगा, थ्री, जो कि हमारी c की वैल्यू हो जाएगी।
तो ए के नीचे पूरा फैक्टर था तो उसको भी टाइप वन से निकाल दिया, सी के नीचे भी पूरा फैक्टर था उसको भी हमने टाइप वन वाला मेथड लगा करके निकाल दिया। अब बचा कौन है यहाँ पर, B, B upon P minus one हमारा बचा रहेगा, इसको डाल देते हैं इक्वेशन नंबर टू। अब बी को फाइंड करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर ये लेफ्ट में भी कोई पोर्शन है, राइट में भी कोई पोर्शन है, तो ये किसी ना किसी वैल्यू से सेटिस्फाई होगी, ठीक है ना। तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, पी की वैल्यू डाल सकते हैं, ठीक है, कोई भी वैल्यू डाल सकते हैं जो आपको मन करे। पी की value minus two, minus three, minus one, zero, one, two, three कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन बस एक बात ध्यान रखना कि जो भी वैल्यू आप डालेंगे उससे कहीं पर इन्फिनिटी ना बने। जैसे कि यहाँ पर अगर अगर आपने पी को वन डाल दिया तो one minus one zero और समथिंग अपॉन जीरो क्या होता है, इन्फिनिटी। तो आपको पी की वो वैल्यू नहीं डालनी है जिससे कि इन्फिनिटी बन जाए। बाकी आप जिससे इन्फिनिटी ना बने कुछ भी वैल्यू डाल सकते हैं जो भी आपका मन करे, आप फ्री है। अगर यहाँ पर आप देखें तो पी को जीरो रखने पर इन्फिनिटी नहीं बनेगा, तो मैं क्या करूँगा, इक्वेशन टू में, है ना, इक्वेशन टू में पी को मैं जीरो डाल देता हूँ। अगर पी को मैं जीरो डालता हूँ, ये शॉर्टकट मेथड होता है भाई, है ना, इसमें आप पी की वैल्यू कुछ भी डाल सकते हैं। तो पी को अगर मैं जीरो डालूँ तो यहाँ से लेफ्ट साइड से मिलेगा आपको five upon two into minus one का होल स्क्वायर, इक्वल में मिलेगा आपको माइनस के one upon three upon two, और ये मिलेगा बी अपॉन माइनस वन, और यहाँ से मिलेगा सी अपॉन माइनस वन का स्क्वायर। अगर इनको सॉल्व करते हैं तो आपको बी की वैल्यू मिल जाएगी। बी की वैल्यू यहाँ पर आएगी हमारी माइनस के वन अपॉन सिक्स माइनस के five upon two plus three, जिसको सॉल्व करके टू अपॉन सिक्स आएगा और बी की वैल्यू आ जाएगी प्लस के वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो ये हमारी बी की वैल्यू हो जाएगी। अब बी की वैल्यू को हम इक्वेशन टू में रख देंगे और हमारे Partial Fraction हो गए, है ना। Using in two, using in two, अगर आप यहाँ पर पी की वैल्यू को माइनस वन भी रखते हैं तब भी आपको सेम वैल्यू मिलेगी, माइनस थ्री भी रखते हैं तब भी आपको सेम वैल्यू मिलेगी, है ना। आप पी की वैल्यू यहाँ पर कुछ भी रखिए, है ना, बहुत छोटी वैल्यू हम कोशिश करते रखने की ताकि इजीली कैलकुलेशन हो जाए। तो पी की वैल्यू इनमें से कुछ भी रखिए तब भी आपको वन अपॉन थ्री ही मिलेगा। आप फ्री है, पी की वैल्यू कुछ भी रख सकते हैं, बस इन्फिनिटी ना बने। तो बी की वैल्यू वन अपॉन थ्री हम इक्वेशन वन टू में यूज़ कर देंगे तो हमारे Partial Fraction हो गए, और Partial Fraction हमारे होंगे four P plus five upon P plus two और पी माइनस वन का whole square equal to minus के one upon three divide by P plus two, और बी की वैल्यू आई है one upon three P minus one, और सी अपॉन सी की वैल्यू हमारी आई है सी की वैल्यू तो हमने निकाली थी भाई, अच्छा मैंने वहाँ पर सी ही लिख दिया। सी की वैल्यू हमारी आई थी थ्री, है ना, तो three upon P minus one का होल स्क्वायर। तो हमने Partial Fraction किया, यहाँ पे लिख सकते हैं बाय Partial Fraction, लेकिन हमने कौन सी ट्रिक यूज़ किया, Partial Fraction की ट्रिक यूज़ की है, जिसको आप यूज़ करके बहुत ईजिली Partial Fraction कर सकते हो। तो ये हमारी इक्वेशन नंबर थ्री बन जाएगी। अब बोथ साइड में हम लाप्लास इनवर्स ले लेंगे, लाप्लास इनवर्स लेंगे और Laplace Inverse Transform निकल जाएगी। Four P plus five upon P plus two P minus one की पावर टू का लाप्लास इनवर्स, इधर माइनस के वन अपॉन थ्री कॉन्स्टेंट है, लाप्लास इनवर्स निकलेगा one upon P plus two का, plus one upon three constant है, लाप्लास इनवर्स निकलेगा one upon P minus one का, और प्लस के थ्री कॉन्स्टेंट है, लाप्लास इनवर्स निकलेगा one upon P minus one की पावर टू का। ठीक है, अब इनमें तीनों में सबसे पहले लगेंगी आपकी <coughs> फॉर्मूले लगेंगे। फॉर्मूला होता है Laplace inverse of one upon P minus A का, ये होता है ई की पावर ए टी। तो शुरू की जो दो टर्म है उसमें दोनों फॉर्मूले लग जाएंगे। यहाँ पर ए की वैल्यू है माइनस टू, तो ई की पावर माइनस टू टी हो जाएगा, प्लस वन अपॉन थ्री, यहाँ पर ए की वैल्यू वन है तो ई की पावर टी हो जाएगा, प्लस थ्री। जो तीसरी टर्म है, है ना, जो तीसरी टर्म है उसमें लगेगी पहले हमारी फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम। ठीक है, फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम ये थी कि अगर कहीं पर लाप्लास इनवर्स आपको F of P minus A का फाइंड करना पड़े तो वो होता है ई की पावर ए टी और Laplace inverse of F of P. ठीक है, ये हमारी फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम है जो कि थर्ड टर्म में लगाऊंगा मैं अब। तो यहाँ पर ए का काम वन करेगा तो ई की पावर टी को हम बाहर ले लेंगे और लाप्लास इनवर्स किसका निकालना पड़ेगा, वन अपॉन पी स्क्वायर का। ठीक है, अगर आपको फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम नहीं आती है तो उसको सीख लीजिए, मैंने आपको सारी वीडियोस अपलोड कर रखी है ऑलरेडी। इन सब का यूज़ भी होना है डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने में। थ्री ई की पावर टी, लास्ट में हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे वन अपॉन पी की पावर एन वाला जो होता है टी की पावर एन माइनस वन, यानी कि two minus one divide by factorial two minus one, और फाइनली इसको सॉल्व करके हमें जो है Laplace Inverse Transform मिल जाएगी। बस मेन काम होता है Partial Fraction को करना, और Partial Fraction की बता दी मैंने आपको ट्रिक। तो यदि इस तरीके से एक फैक्टर की पावर दो या तीन हो जाए तो आप इस तरीके से ट्रिक लगा करके, है ना, Partial Fraction कर सकते हैं। इसके मैंने नोट्स के में दो तीन क्वेश्चन दिए हैं, प्रैक्टिस कीजिएगा। अब चलते हैं हम टाइप थ्री के एग्जाम्पल्स पर।
अब हमारा होगा टाइप थ्री का EXAMPLE. टाइप थ्री में क्या होगा कि एक आध तो वही लीनियर फैक्टर हो, जैसे कि यहाँ पर p minus one है, लेकिन एक फैक्टर p में क्वाड्रेटिक हो इस तरह से p square plus two p plus five, है ना। ये परफेक्ट स्क्वायर में तो नहीं, अगर परफेक्ट स्क्वायर में होता तो टाइप टू का क्वेश्चन बनता, है ना। ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर में ना होकर के क्वाड्रेटिक फैक्टर होगा, दो पावर का फैक्टर होगा जो कि लीनियर फैक्टर नहीं है। तो इसमें हम टाइप थ्री लगाते हैं और इसका Partial Fraction हम कैसे करते हैं, we have इसका Partial Fraction करते हैं हम five p plus three divide by p minus one और p square plus two p plus five equal to, जो हमारा लीनियर फैक्टर है वो p minus one है, वो ए के अपोन में लिखा जाएगा। जो दो पावर का फैक्टर है p square plus two p plus five, आपको उसमें याद होगा इसका Partial Fraction करने के लिए हमें ऊपर लिखना होता है बी पी प्लस सी। ये पी की फॉर्म में है, है ना, बी एक्स प्लस सी की फॉर्म में चलता था जब आपने एक्स में सॉल्व किया था, लेकिन यहाँ पर एक्स के लिए हम पी यूज़ कर रहे हैं तो हमारा बी पी प्लस सी हो जाएगा। तो इसका रूल होता है, जो क्वाड्रेटिक फैक्टर होता है दो पावर का, उसके ऊपर आपको बी एक्स प्लस सी लिखना होता है। यहाँ पर एक्स का काम पी कर रहा है तो इसलिए बी पी प्लस सी मैंने लिखा है। तो ये हमारा इसका Partial Fraction होना है। अब हमारा काम है ए बी सी की वैल्यू फाइंड करना, जिसको अगर रूल से निकाले प्रॉपर तरीके से वही डिवाइड करके इक्वेशन बनती है ना, सॉल्व करना होता है, काफ़ी टाइम लग जाता है, लेकिन हम सीखेंगे इसको ट्रिक से। ट्रिक में, ट्रिक में यहाँ पर देखना है कि जो फर्स्ट टाइप का मेथड होता है वो कब लगता है। जब भी हमारा पूरा पूरा फैक्टर किसी कांस्टेंट ए बी सी के नीचे लिखा होगा तो उसमें टाइप वन लगेगा। तो ए की वैल्यू के लिए अगर यहाँ पर देखें तो पी माइनस वन पूरा पूरा फैक्टर ए के नीचे लिखा है, p minus one, p minus one A के नीचे पूरा फैक्टर है, तो उसमें टाइप वन लग जाएगा। और टाइप वन कैसे लगता है, five p plus three divide by p minus one, p square plus two p plus five equal to, तो हमने इसका फैक्टर उठाया पहले वाला जो कि p minus one है, p minus one को जीरो रखने पर p की वैल्यू आएगी वन। जो हमने फैक्टर उठाया है वो p minus one है, उससे अलग क्या बचा, उससे अलग बचा ये जो मैंने रेड कलर से बाउंड करके दिखाया आपको। तो जो भी रेड कलर से बाउंड करके आया है उसमें हम p को वन रख देंगे। ऊपर से मिलेगा five into one plus three यानी कि एट, नीचे से मिलेगा वन प्लस टू यानी कि फाइव यानी कि एट, एट से एट कट जाएगा तो हमारी वैल्यू आएगी वन। तो ए की वैल्यू हमें मिल गई जो आई है हमारी वन। तो अगर लीनियर फैक्टर है, यहाँ पर p minus one linear factor था तो हमने टाइप वन लगाया और डायरेक्टली हमने ए की वैल्यू फाइंड की। अब हमारा कौन बचा रहेगा यहाँ पर, बी पी प्लस सी और divide by p square plus two p plus five. अब हमें निकालनी है बी और सी की वैल्यू। तो बी और सी की वैल्यू निकालने के लिए, बी और सी की वैल्यू को हमें फाइंड करने के लिए जो मैंने आपको टाइप टू में भी बताया था, पी की कुछ वैल्यूज डालनी होती है और वैल्यूज आप कुछ भी डाल सकते हैं, minus two, minus three, minus one, zero, one, two, three, कुछ भी डाल सकते हैं। वैल्यू किसी, किसी कोई भी डाले, वैल्यू आपको सेम ही मिलेगी कांस्टेंट की। तो <clears throat> कोशिश करते हैं कि इजी से इजी वैल्यू डल जाए जिससे कि इजीली कैलकुलेशन आ जाए। अगर हम यहाँ पर देखें तो सी हमारा वैल्यू डायरेक्ट दे सकता है, क्योंकि बी के साथ में तो पी मल्टीप्लाई है ना, बी के साथ में पी मल्टीप्लाई है, तो अगर हम पी को जीरो रख दे तो बी जीरो हो जाएगा, तो सी की वैल्यू डायरेक्ट मिल जाएगी। तो हमेशा याद रखना सी की वैल्यू को टाइप थ्री में निकालने के लिए पी को जीरो ही रखते हैं। तो हमने क्या किया, पी को जीरो पुट किया, लेकिन ध्यान रखना इन्फिनिटी ना बने कहीं पर। अगर हम इसमें पी को जीरो पुट करते हैं तो जीरो पुट करने पर लेफ्ट साइड से मिला थ्री, नीचे से मिला माइनस वन इंटू फाइव, और जीरो पुट करने पर वन अपॉन माइनस वन, और यहाँ से मिला आपको सी और अपॉन फाइव, और अगर इसको सिंप्लीफाई कर दिया जाए तो यहाँ से मिलेगा थ्री अपॉन फाइव लेफ्ट से minus one plus C upon five, तो सी की वैल्यू हमारी सॉल्व करके आ गई टू। ठीक है, तो सी हमने फाइंड कर दिया, सी की वैल्यू टू आई है, तो सी की वैल्यू को हम टू रख देंगे इक्वेशन नंबर टू में। आप इसको नेक्स्ट लाइन में लिखना है ना, चलो मैं भी लिख देता हूँ नेक्स्ट लाइन में ही। इससे आपको मिलेगा five P plus three divide by P minus one और P square plus two P plus five और इज इक्वल टू में one upon P minus one और प्लस बी पी, सी की वैल्यू मैंने निकाल दी two divide by P square plus two P plus five, जो कि इक्वेशन थ्री बन जाएगी। तो ए निकल गया, सी निकल गया, अब हमारा कौन बचा है, बी। अब बी की वैल्यू फाइंड करेंगे, है ना। बी की वैल्यू फाइंड करने के लिए भी ऐसे आप, ऐसे ही आप पी की कोई भी वैल्यू डाल सकते हैं, बस इन्फिनिटी ना बने। पी को वन मत डालना, क्योंकि अगर पी को वन डाल देते तो वन माइनस वन जीरो और वन अपॉन जीरो क्या बन जाएगा, इन्फिनिटी। तो पी को हम वन नहीं डाल सकते, है ना, बाकी वन से अलग कुछ भी डाल दो। जैसे कि मैं यहाँ पर पुट कर रहा हूँ पी की वैल्यू माइनस वन। अगर पी की वैल्यू इसमें माइनस वन रख देते हैं तो माइनस वन रखने पर मिलेगा आपको minus five plus three upon minus one minus one और ये one minus two plus five equal to one upon minus one minus one और प्लस माइनस के बी और plus two divide by one minus two और प्लस फाइव। बस इसको सॉल्व कर लेते हैं, सॉल्व करके बी की वैल्यू आ जाएगी। बी की वैल्यू हमारी सॉल्व करके आएगी माइनस वन। ठीक है, तो ए निकल गया, बी निकल गया, सी निकल गया, तो फाइनली आपके Partial Fraction हो गए। अब इस बी की वैल्यू को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ और बी की वैल्यू आई है मेरी माइनस के वन। ठीक है ना, तो मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पर माइनस वन, जो कि हमारी इक्वेशन फोर बन जाएगी और इक्वेशन फोर ही हमारी जो है Partial Fraction वाली इक्वेशन होगी।
तो ये होता है shortcut method for partial fraction. Shortcut method हमने यूज़ किया जिससे कि ईजिली हमारा Partial Fraction हो गया। अब हमें बोथ साइड में लेना है लाप्लास इनवर्स और इनवर्स ट्रांसफॉर्म यहाँ पर फाइंड करनी है। तो बोथ साइड लाप्लास इनवर्स ले लेते हैं। बोथ साइड हम लाप्लास इनवर्स लेंगे, लेकिन इनवर्स को लेने के लिए थोड़ा ध्यान देना है कि one upon P minus one इसका तो बहुत ईजिली हो जाएगा, लेकिन जो सेकंड टर्म है अगर उसमें मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो वहाँ पर बचेगा पी माइनस टू और डिवाइड में बचेगा P square plus two P और प्लस में फाइव। तो हमें क्या करना होगा, इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करके वही फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी लगानी होगी। और आप जानते हैं कि P square plus two P किसके स्क्वायर में आएगा। अगर हम पी प्लस वन का स्क्वायर करें तो आएगा P square plus two P plus one, है ना। तो P square plus two P आता है पी प्लस वन के स्क्वायर में। तो मैं इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए जो फाइव हमारा है उसको मैं वन प्लस फोर में कन्वर्ट करूँगा, ठीक है। क्योंकि अगर हम यहाँ का जो फाइव है ये इस फाइव को हटा करके, है ना, वन इसके साथ ले ले और फोर को अलग कर दे तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा, जो कि हमारा मोटो है। ये आपको मिलेगा one upon P minus one minus नीचे आपको मिलेगा पी प्लस वन का होल स्क्वायर और प्लस फोर, है ना। और ऊपर भी अगर आप पी माइनस टू को पी प्लस वन की फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो वन ऐड कर दो, वन सब्ट्रैक्ट, तो वो भी बन जाएगा p plus one minus three. अब हम बोथ साइड में लाप्लास इनवर्स ले सकते हैं, ठीक है। तो मैंने लाप्लास इनवर्स यहाँ पर भी लिया, मैंने लाप्लास इनवर्स जब लेफ्ट में लिया तो वो राइट में भी जाएगा। तो राइट में कैसे जाएगा, लाप्लास इनवर्स इसके लिए और लाप्लास इनवर्स इस फंक्शन के लिए, ठीक है। तो one upon Laplace inverse of one upon P minus A, इसका फॉर्मूला होता है ई की पावर ए टी। तो फर्स्ट टर्म में तो ये फॉर्मूला लग जाएगा, ई की पावर टी बन जाएगा ये हमारा। सेकंड में आपको लगानी पड़ेगी फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम, वो होती है Laplace inverse of f of P minus A equal to E की पावर ए टी और Laplace inverse of f of P. तो ये फॉर्मूला लगेगा हमारा सेकंड टर्म में। यहाँ पर ए का काम करता है माइनस वन, तो ई की पावर माइनस टी बाहर होगा और अंदर लाप्लास इनवर्स हो जाएगा पी प्लस वन जहाँ जहाँ पर है उसको हम पी में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि पी माइनस ए किसमें कन्वर्ट हो जाता है, पी में। तो ये आपको मिलेगा p minus three divide by P square plus four.
इसको थोड़ा सा और आगे प्रोसीड करें तो ई की पावर टी और माइनस ई की पावर माइनस टी, और ये दो फंक्शन अलग अलग बनेगी, इनको भी अलग अलग कर देते हैं। Laplace inverse of p upon p square plus four और minus three constant Laplace inverse of one upon p square plus four. ठीक है, इसमें लग जाएंगे साइन ए टी और कोस ए टी वाले फॉर्मूले, और इसका फॉर्मूला आपका होगा कोस टू टी, और आगे मिलेगा आपको three into sine two t upon two. तो ये दोनों फॉर्मूले हमारे यहाँ पर लग गए। फॉर्मूले मैं लिख देता हूँ कौन कौन से यूज़ किए आपने। फॉर्मूले हमने यहाँ पर यूज़ किए हैं by Laplace inverse of p upon p square plus a square वाला, जो होता है कोस ए टी के बराबर, ए का काम यहाँ पर करता है टू टी, और ऐसे ही Laplace inverse of a upon p square plus a square वाला जो होता है साइन ए टी, जिसको मैंने सेकंड टर्म में यूज़ किया है। तो दोनों फॉर्मूले हमारे यूज़ हुए और हमने बहुत इजीली यहाँ पर Laplace Inverse Transform फाइंड किया, लेकिन हमने Partial Fraction का थर्ड मेथड यूज़ किया है बाय ट्रिक। दो केस और बचते हैं। अब लेते हैं इसमें हम मेथड नंबर फोर, यानी कि टाइप नंबर फोर। ये थोड़ा सा लेंथी मेथड हो जाता है, लेकिन इसका यूज भी होना है, इसलिए इसको बताना तो पड़ेगा, है ना। तो ये हमारा मेथड फोर देखते हैं। अब हम इसमें, इसमें क्या होगा कि एक फैक्टर हमारा क्वाड्रेटिक भी बन जाता है, यानी कि दो पावर में भी बन जाएगा, और दूसरा जो फैक्टर है वो इस तरीके से होल स्क्वायर में भी होगा। मतलब टाइप टू और टाइप थ्री को अगर मिक्स करें तो टाइप फोर बनता है, है ना। और इसमें अगर रूल के अकॉर्डिंग लिखा जाए सॉल्यूशन में, तो जो one upon p square plus four और ये पी प्लस वन का होल स्क्वायर है, इसको हम लिख सकते हैं, जो पावर टू वाला है पहले इसको लिखूंगा मैं, पी प्लस वन की पावर टू में टाइप टू लगाएंगे। टाइप टू में मैंने बताया था कि ए के अपॉन में पहले इसकी वन पावर और प्लस बी के अपॉन में फिर इसकी टू पावर, और जो आपका दो पावर वाला फैक्टर है पी स्क्वायर प्लस फोर, उसमें हम लिखते हैं बी पी, बी हम ले चुके हैं, तो ये हो जाएगा C P plus D upon P square plus four, और ये इक्वेशन वन बनेगी। तो ये हमने Partial Fraction की फॉर्म लिखी टाइप टू को यूज करते हुए, तो पी प्लस वन का होल स्क्वायर है, ए के अपॉन में वन पावर, बी के अपॉन में टू पावर, और जो दो पावर का क्वाड्रेटिक फैक्टर है वो सी पी प्लस डी की फॉर्म में कन्वर्ट होगा। तो ये हमने रूल के अकॉर्डिंग इसको लिख दिया। अब हम ट्रिक से ए बी सी डी की वैल्यू फाइंड करेंगे, और ए बी सी डी की वैल्यू फाइंड करना बहुत सिंपल।
जो फैक्टर पूरा पूरा है हमारा, है ना, जो फैक्टर पूरा पूरा है उसकी वैल्यू हम निकालेंगे वही टाइप वन से। और यहाँ पर पूरा पूरा फैक्टर है आपका, आप देख सकते हैं कौन सा, जो p plus one का होल स्क्वायर है, ये पूरा पूरा फैक्टर b के नीचे लिखा है। अगर ये पूरा फैक्टर b के नीचे लिखा है तो इसमें हम Partial Fraction का टाइप वन लगाएंगे, डायरेक्ट निकल जाएगी वैल्यू। कैसे निकलेगी, one upon p square plus four और p plus one का होल स्क्वायर, ये मैंने उठाया है ना, और यहाँ पर जो हमारा फैक्टर है वो p plus one का होल स्क्वायर है, ये फैक्टर उठाया। अगर p plus one के होल स्क्वायर को जीरो रखा जाए तो p की वैल्यू हमारी माइनस वन आएगी। अब जो फैक्टर हमने उठाया उसको हाइड रखना है और जो उससे अलग बचा उसमें ऊपर नीचे हम p की वैल्यू माइनस वन डाल देंगे, तो वन अपॉन माइनस वन का स्क्वायर प्लस फोर यानी कि one upon one plus four यानी कि वन अपॉन फाइव आपको मिलेगा। और ये किसकी वैल्यू हो जाएगी, ये वन अपॉन फाइव वैल्यू होगी हमारी b की, ये वन अपॉन फाइव वैल्यू हो जाएगी हमारी b की। तो जो पूरा पूरा फैक्टर किसी के डिवाइड में होता है उसकी तो वैल्यू हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं by using type one method. बाकी जो है वो a upon p plus one as it is लिख देंगे और इधर आपका C P plus D upon P square plus four ये भी एज it is लिख देंगे, जो कि इक्वेशन टू बनेगी। अब बी निकल गया, हमें चाहिए ए सी डी की वैल्यू। ए सी डी की वैल्यू को फाइंड करने के लिए वही पी की वैल्यूज को पुट करना पड़ेगा, है ना। और इस बार हमारे तीन कांस्टेंट है तो इसका मतलब ऐसा भी हो सकता है, इसका मतलब ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर इक्वेशंस भी बन जाए। तो पहले हम इसमें p की वैल्यू जीरो रखते हैं। अगर हम इसमें p की वैल्यू को जीरो रखें तो p की वैल्यू को जीरो रखने पर लेफ्ट साइड में कितना मिला, one upon four, right side में a upon one, p को जीरो रखने पर वन अपॉन फाइव, पी को जीरो रखने पर डी अपॉन फोर, जिसको सॉल्व करके ए और डी में इक्वेशन बन जाएगी four A plus D equal to one upon five. और इस इक्वेशन को मैं एक बॉक्स में लेता हूँ, इसको डाल देता हूँ इक्वेशन थ्री। तो पी को जीरो रखा, एक इक्वेशन बनी। फिर हम पी की वैल्यू कुछ और रख के देखते हैं, पी को वन रख लेते हैं, पर ध्यान रखना वही वैल्यू रखनी है जिससे इन्फिनिटी ना बने। अगर पी को इसमें वन रखते हैं तो लेफ्ट साइड से मिलेगा आपको one plus four five, one plus one two का स्क्वायर फोर, यानी कि वन अपॉन ट्वेंटी। और पी को वन रखने पर ए अपॉन टू, और पी को वन रखने पर वन प्लस वन का स्क्वायर वन अपॉन फाइव ऊपर से आएगा वन अपॉन ट्वेंटी, और यहाँ से मिलेगा पी को वन रखने पर C plus D upon five. One upon twenty से वन अपॉन ट्वेंटी कट जाएगा। इसको भी सॉल्व करके एक इक्वेशन मिलेगी और वो इक्वेशन होगी five A plus two C plus two D equal to zero. Equation number चार इसको डाल देंगे।
तो दो इक्वेशन बन गई। अब तीन अननोन है तो इसका मतलब तीन इक्वेशन तो कम से कम मुझे चाहिए। तो अब p की वैल्यू को एक और रख लेते हैं। तो फिर मैंने p की वैल्यू को रखा इसी तरीके से माइनस टू, और p को अगर माइनस टू आप रखते हैं इक्वेशन टू में तो p को माइनस टू रखने पर आपको मिलेगी एक इक्वेशन, है ना, और वो इक्वेशन हमारी होगी eight a plus two c minus d equal to three upon five. ये आपके लिए मैंने छोड़ा है ना, p की वैल्यू माइनस टू रखना, ये इक्वेशन आपको मिलेगी जिसको इक्वेशन फाइव हम कहेंगे। अब आपको three five three four five को सॉल्व करना है और थ्री फोर फाइव को सॉल्व करके ए सी डी की वैल्यू निकालनी है, है ना। अगर आप यहाँ पर इक्वेशन थ्री से फ्रॉम थ्री, अगर इक्वेशन थ्री से आप डी की वैल्यू निकालें तो आएगी one upon five minus four a. इस वैल्यू को इक्वेशन फोर में भी रख दो, है ना, using in four and five, four और फाइव दोनों में रख दो। फोर और फाइव अगर दोनों में ये वैल्यू रखते हैं तो फोर से वैल्यू इक्वेशन मिलेगी आपको three a minus two c equal to two upon five, और फाइव से वैल्यू मिलेगी आपको सॉल्व करके डायरेक्ट लिखता हूँ six a plus c equal to two upon five, ये वैल्यू मिलेगी जिसको कि आप सिक्स और सेवन डाल देंगे। अब सिक्स और सेवन दो इक्वेशन बन जाएगी ए और सी में, तो दोनों को सॉल्व कर लीजिएगा आप। ऑन सॉल्विंग आपको ए की वैल्यू यहाँ से मिलेगी two upon twenty five, C की वैल्यू आपको मिलेगी minus two upon twenty five और डी की वैल्यू मिलेगी minus three upon twenty five, जो कि मैंने डायरेक्ट लिखी है। आप सॉल्व करके दो इक्वेशन को ये वैल्यूज निकाल सकते हैं, कैलकुलेटर से भी फाइंड कर सकते हो। अब इन सभी वैल्यू को हम इक्वेशन टू में रख देंगे। इक्वेशन टू में अगर रखते हैं तो हमारी इक्वेशन हमें मिलेगी using in two, partial fraction हमारे हो जाएंगे यूजिंग इन टू, तो Partial Fraction हमारे होंगे one upon P plus one का होल स्क्वायर और p square plus four equal to two upon twenty five one upon p square plus sorry one upon p plus one, a की वैल्यू थी, plus one upon five one upon p plus one का होल स्क्वायर और minus two p plus three upon twenty five p square plus four. तो ये हमने Partial Fraction से लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर बोथ साइड लाप्लास इनवर्स ले लेंगे। इस तरफ भी लाप्लास इनवर्स लग जाएगा और इस तरफ भी हमारा लाप्लास इनवर्स लगेगा। अब लाप्लास इनवर्स को हम अलग-अलग कर देते हैं। Two upon twenty five constant और लाप्लास इनवर्स लगेगा one upon p plus one के ऊपर, प्लस के one upon five constant Laplace inverse लगेगा one upon p plus one के होल स्क्वायर पर। इधर भी हम क्या करेंगे, two upon twenty five और लाप्लास इनवर्स लगेगा p upon p square plus four पर, है ना, और ये हो जाएगा माइनस के three upon twenty five, minus के थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव और लाप्लास इनवर्स हमारा लगेगा one upon p square plus four पर, sorry one upon p square plus four. अब यहाँ पर आप प्रॉपर्टी लगाएंगे, है ना, फॉर्मूले लगाएंगे, तो ये आपको मिलेगा टू अपॉन ट्वेंटी फाइव, ये होता है ई की पावर माइनस टी का डायरेक्ट Inverse Transform, इसमें ई की पावर ए टी वाला फॉर्मूला लगेगा। यहाँ पर हम लगाएंगे पहले फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम, ई की पावर माइनस टी बाहर आ जाएगा, लाप्लास इनवर्स निकलेगा फिर वन अपॉन पी स्क्वायर का, है ना, फिर minus two upon twenty five, ये हमारा लाप्लास इनवर्स होगा कोस टू टी का, माइनस के three upon twenty five Laplace inverse होगा sine two t upon two का, ठीक है। और अगर फाइनली आप आंसर देखें तो two upon twenty five e की पावर माइनस टी और plus one upon five e की पावर माइनस टी, यहाँ पर लग जाएगा टी की power two minus one upon factorial one, two upon twenty five cos two t, और ये हो जाएगा आपका three upon fifty sine two t. तो ये हो गया हमारा method number four, type number four for the partial fraction, जिसको कि आप इस तरीके से शॉर्टकट ट्रिक यूज़ करके सॉल्व कर सकते हैं। थोड़ा लेंथी होता है टाइप फोर, क्योंकि इसमें हमारे क्वाड्रेटिक फैक्टर भी आ जाता है और पावर टू के फैक्टर्स भी होते हैं। थोड़ा सा लेंथी होता है क्योंकि इसमें इक्वेशंस बनती है, इक्वेशंस को भी सॉल्व करना होता है। अब लेते हैं इसमें लास्ट टाइप, टाइप नंबर फाइव। ये काफ़ी यूजफुल है, काफ़ी यूज होगा हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करते हुए। इसमें हमें लाप्लास इनवर्स निकालनी होती है इस फंक्शन की, इस तरह के फंक्शन की, जो कि दोनों ही क्वाड्रेटिक फैक्टर है। ये भी हमारा दो पावर का फैक्टर है और ये भी हमारा दो फैक्ट-, पावर का फैक्टर है। अगर इसको रूल से किया जाए तो इसको रूल से करने पर ये उसी तरीके से जाएगा। पहले आएगा A P plus B upon P square minus two P plus two, और दूसरा जाएगा सी पी प्लस डी और P square plus two P plus two, जिससे कि इक्वेशंस बनेगी, काफ़ी लेंथी हो जाएगा। लेकिन इसको भी दूसरे ट्रिक से करते हैं। दूसरी ट्रिक से कैसे करेंगे देखिए ज़रा। We have, जिसका आपको Partial Fraction करना है उसको उठा लेते हैं। Partial Fraction हमें करना है p upon p square minus two p plus two और p square plus two p plus two, ये Partial Fraction आपको करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो डिवाइड में है उसको एज it is लिख लेते हैं, p square minus two p plus two. Trick ध्यान से समझना अब इसकी। यदि इस तरीके से क्वाड्रेटिक आपके दो फैक्टर हो जाए, बड़े बड़े से लेंथी से फैक्टर हो जाए, पूरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाए, तो इसमें हमारी ट्रिक क्या लगेगी, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि ऊपर हमारा क्या है, p है, यानी कि जो भी हम कैलकुलेशन करें ऊपर p बचना चाहिए, उसमें आपको कुछ भी मल्टीप्लाई, कुछ भी डिवाइड, कुछ भी ऐड, कुछ भी सब्ट्रैक्ट करना पड़ सकता है। और इसकी भी मैं ट्रिक बता देता हूँ, है ना। इसका जो दूसरा फैक्टर है उसको पहले लिख लो और इसका जो पहला फैक्टर है इसको बाद में लिख लो, ठीक है। अब इन दोनों फैक्टर के साथ हम क्या करें जिससे कि खाली हमें ये p मिले। हमें न्यूमरेटर में p चाहिए तो हम इन दोनों फैक्टर को ऐड करें, ऐड करके p आएगा, या हम इन दोनों फैक्टर को सब्ट्रैक्ट करें, सब्ट्रैक्ट करके p आएगा। तो ऑब्वियसली अगर हम दोनों को माइनस करते हैं तो p square plus two p plus two minus p square plus two p और माइनस टू, इससे पी स्क्वायर से पी स्क्वायर कटेगा, टू से टू कटेगा और टू पी टू पी मिलकर के कितने हो जाएगा, फोर पी। मतलब अगर हम दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं ना तो पी नहीं आता, फोर पी आता है। और हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए पी, तो इसका मतलब फोर से हमें यहाँ पर डिवाइड करना पड़ेगा। तो बाहर लिख देंगे वन अपॉन फोर। और अब देखो उसको ज़रा, अब देखो ये जो फोर पी आया था ये फोर से फोर कट जाएगा हमारा डिवाइड करने पर, या आप ऐसा कह लो हमने फोर से मल्टीप्लाई किया, फोर से डिवाइड किया है, तो इजीली हमारा ये पी ही बचेगा। तो इस तरीके से आपको करना होता है, बस दोनों फैक्टर्स को ऊपर लिखना होता है क्रॉस में, है ना, सेकंड वाले को पहले और फर्स्ट वाले को बाद में, और फिर देखना है कि जो हमें वैल्यू लानी है वो प्लस करके आएगी या माइनस करके आएगी, है ना, या फिर उसमें आपको कुछ भी मल्टीप्लाई डिवाइड भी करना पड़ सकता है, है ना। तो इस तरीके से हम टाइप फाइव को सॉल्व करते हैं। इससे बहुत ईजिली फ्रैक्शन हो जाते हैं। बस अब ये बहुत ईजिली अलग-अलग हो जाएंगे। वन अपॉन फोर आपका बाहर है, जब इसको इनके साथ लोगे तो एक पूरा फैक्टर कट जाएगा, हमारा क्या बचेगा, one upon p square minus two p plus two बचेगा। ऐसे ही माइनस बीच में आएगा, जब इसको इस पूरे के साथ लोगे तो पहले वाला फैक्टर कट जाएगा और one upon p square plus two p plus two बचेगा, और ये हो गया हमारा Partial Fraction ट्रिक के साथ। इसमें कुछ भी नहीं करना पड़ा आपको, है ना। अब हम क्या करेंगे, क्योंकि नीचे क्वाड्रेटिक है तो इसको हम परफेक्ट स्क्वायर में लिखेंगे, और परफेक्ट स्क्वायर में लिखने के लिए आपको देखना होगा कि p square minus two p और p square plus two p किसके स्क्वायर में आता है, है ना। तो अगर बात करें हम p square minus two p, ये स्क्वायर में आता है पी माइनस वन के होल स्क्वायर में, क्योंकि इसको सॉल्व करेंगे तो p square minus two p plus one आएगा, लेकिन उसके लिए मुझे वन चाहिए साथ में। तो ये जो टू है, ये जो हमारा टू है, इसको दो से हम ब्रेक कर लेंगे वन प्लस वन में, तो नीचे बन जाएगा हमारा p minus one का स्क्वायर प्लस वन। ऐसे ही दूसरी टर्म में अगर हम करें तो वहाँ पर p square plus two p है, जो कि होगा p plus one का होल स्क्वायर प्लस वन। तो हमने इसको परफेक्ट स्क्वायर की फॉर्म में लिखा है, ठीक है। अब बोथ साइड में हम लाप्लास इनवर्स ले सकते हैं, है ना। ये वैल्यू किसकी आई है हमारी, p upon p square minus two p plus two और p square plus two p plus two की ये वैल्यू आई है। तो बोथ साइड में हम लाप्लास इनवर्स ले लेंगे, ठीक है। तो इधर भी लाप्लास इनवर्स लग जाएगा। लाप्लास इनवर्स को अलग अलग कर देंगे। अब one upon four constant, Laplace inverse हमारा लगेगा one upon p minus one के होल स्क्वायर प्लस वन पर minus one upon four Laplace inverse हमारा लगेगा one upon p plus one का होल स्क्वायर माइनस वन पर। पहले हम इसमें लगाएंगे first shifting theorem. First shifting theorem है कि अगर f of p minus a का लाप्लास इनवर्स निकालना हो तो ई की पावर ए टी बाहर लेकर के एफ ऑफ पी का लाप्लास इनवर्स निकाल दो। ये होती है फर्स्ट शिफ्टिंग थ्योरम। पहली टर्म में अगर देखें तो ए की वैल्यू वन है, दूसरी टर्म में देखें तो ए की वैल्यू माइनस वन है, तो वन अपॉन फोर ई की पावर टी बाहर और अंदर बचेगा पी माइनस वन की जगह पर हम कर देंगे p minus one upon four. ऐसे ही इसमें करेंगे तो ए की वैल्यू माइनस वन है तो अंदर बचेगा वन अपॉन पी स्क्वायर, ये भी प्लस वन है, पी स्क्वायर प्लस वन, तो ये हमारा अंदर बचा रहेगा, है ना। इसमें कुछ कॉमन आएगा, कॉमन क्या आएगा, वन अपॉन फोर बाहर है हमारा, ई की पावर टी, ई की पावर माइनस टी मिलेगा और Laplace inverse of one upon p square plus one common आएगा। और ये लाप्लास इनवर्स किसका होता है, ये लाप्लास इनवर्स होता है हमारा साइन टी का। और इसको भी अगर हाइपरबोलिक में कन्वर्ट करें तो जो फोर है, ये जो फोर है इसको मैं मिटा देता हूँ और यहाँ पर टू ले लेता हूँ और एक टू ले लेता हूँ उसके नीचे, तो ये मिलेगा one upon two sine t और ये फॉर्मूला बनेगा आपका साइन हाइपरबोलिक टी का। कौन सा फॉर्मूला है ये, साइन हाइपरबोलिक ए टी का फॉर्मूला आपने पढ़ा है। ई की पावर ए टी, ई की power minus A t divide by two होता है। तो इस फॉर्मूले का मैंने यहाँ पर यूज़ किया है जिससे कि इस फॉर्म में आ जाएगा और यही हमारा इसका फाइनल आंसर होगा। तो ये होता है हमारा टाइप नंबर फाइव, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है कि टाइप फाइव के जो क्वेश्चन होते हैं कुछ इस तरीके से भी आ सकते हैं, जैसे कि हमें लाप्लास इनवर्स निकालना हो, हिंट दूंगा, करेंगे अपने आप। ये हो जाएगा p की पावर फोर, पी की power four plus p square plus one, इसका लाप्लास Inverse Transform निकालना है। तो इसको हम सॉल्व कैसे करते हैं, जो हमें दिया है उसको उठा लेंगे पहले, p की power four plus p square plus one. ठीक है, ये ऐसे सॉल्व होगा ही नहीं। हम इसमें क्या करेंगे, इसमें थोड़ा ट्रिक लगानी पड़ती है। ट्रिक क्या होगी, नीचे हमें इसको परफेक्ट स्क्वायर मतलब वही दो क्वाड्रेटिक फैक्टर में कन्वर्ट करना है, तो नीचे परफेक्ट स्क्वायर बनाना होगा। परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मैंने इसमें ये देखो यहाँ पर क्या किया, p की पावर फोर था मैंने लिखा, प्लस वन वहाँ पर है मैंने लिख दिया। मैंने यहाँ पर क्या किया, एक पी स्क्वायर पहले से है तो मैंने क्या किया, यहाँ पर एक पी स्क्वायर ऐड किया तो टू पी स्क्वायर हो जाएगा और एक पी स्क्वायर सब्ट्रैक्ट किया। ऐसा करने से क्या होगा, ये p upon p square plus one का होल स्क्वायर बनेगा और माइनस पी स्क्वायर बनेगा। इसमें भी अब a square minus b square का हम फॉर्मूला लगा सकते हैं। A square minus b square का जब फॉर्मूला लगेगा तो ये बनेगा ए माइनस बी यानी कि p square minus p plus one और a plus b p square plus p plus one. तो वो हमारा जो क्वेश्चन में दिया था वो पी की पावर फोर में था, तो मैंने उसको वापस उसी फॉर्म में लिख दिया दो क्वाड्रेटिक फैक्टर की मल्टीप्लाई में, और जिसकी ट्रिक आप जानते हैं जो मैंने जस्ट अभी बताई है, है ना। इसकी ट्रिक क्या है कि पहले इनको हम एज it is लिख लेंगे p square minus p plus one और ये p square plus p plus one, फिर हमें इनको ऊपर लिखना है, है ना, क्रॉस में लिखना है। P square plus p plus one को मैंने पहले लिखा और p square minus p plus one को मैंने बाद में लिखा। अब हम इसमें प्लस करें कि माइनस करें जिससे कि हमारा क्या आ जाए, पी आ जाए। प्लस करने पर तो कभी भी नहीं आएगा, लेकिन अगर माइनस कर दे तो p square plus p plus one minus p square plus p plus one, p square से पी स्क्वायर कट जाता है, वन से वन कट जाता है और पी और पी मिलकर के कितना मिलेगा, टू पी। तो आता है हमारा टू पी और हमें चाहिए पी, तो इसका मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड करना पड़ेगा और यहाँ पर माइनस का साइन लगा देंगे। तो लो जी हो गई Partial Fraction. आपको दोनों को क्रॉस में लिखना है, देखना है कि प्लस करके माइनस करके किसकी मल्टीप्लाई डिवाइड करके हमारा बनता है। तो वन अपॉन टू अलग अलग हम कर देंगे, तो one upon p square minus p plus one और ये आपका one upon p square plus p plus one. तो Partial Fraction हो गए। इसके बाद वही आप इसमें परफेक्ट स्क्वायर की फॉर्म में इसको कन्वर्ट करेंगे और इसका आप Laplace Inverse Transform फाइंड करेंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो था थोड़ा सा लेंथी हुआ है, लेकिन मैंने एक ही वीडियो में जो Partial Fraction के इंपॉर्टेंट पाँच मेथड है, पाँच टाइप है, पाँच के पाँच मैंने आपके डिस्कस कर दिए यहाँ पर, है ना। और इन सब का यूज़ करेंगे हम डिफरेंशियल।